हेलो दोस्तों, welcome to study universe, Madhya Pradesh के number one channel for daily current affair के इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज है 21 मई 2019 और यह हमारी एक सौ क्लास है। ट्वेल्व इंपोर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। दोस्तों, अगर आपको एमपीजी के और करंट अफेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएँ, हम आपके आंसर जरूर करेंगे। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, भारत और किस देश के बीच सिम्बेक्स 2019 युद्ध अभ्यास शुरू हुआ है? तो इसका सही ऑप्शन है सिंगापुर। हाल ही में भारत और सिंगापुर के बीच सिम्बेक्स 2019 युद्ध अभ्यास शुरू हुआ है। इसका आरंभ 16 मई से हुआ है। दोस्तों, इस युद्ध अभ्यास का उद्देश्य भारत और सिंगापुर के बीच समुद्री, आर्थिक और सांस्कृतिक गतिविधियों के द्वारा मैत्रीपूर्ण संबंधों को मजबूत बनाने के लिए यह युद्ध अभ्यास किया जा रहा है। दोस्तों, अब बात आई है सिंगापुर की, तो आपको मैप में सिंगापुर के बारे में बता दें। मैप में ये जगह सिंगापुर को दर्शाती है। सिंगापुर के प्रेसिडेंट हैं हमिल्लाह याकूब और प्राइम मिनिस्टर हैं ली हेसेंग लोंग। सिंगापुर की करेंसी है सिंगापुर डॉलर। तो दोस्तों, इतना आपको सिंगापुर के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में सीरी आ का 2018-19 फुटबॉल लीग किसने जीती है? तो इसका सही ऑप्शन है युवेंटस। हाल ही में युवेंटस ने सीरी आ का 2018-2019 फुटबॉल लीग जीती है। दोस्तों, आपको बता दें युवेंटस के ही खिलाड़ी क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने player of the year award से सम्मानित किया गया है। इन्होंने पूरे सीजन में 21 गोल किए हैं। दोस्तों, अब बात आई है युवेंटस की, तो आपको इसके बारे में बता दें इस क्लब की स्थापना 1 नवंबर अठारह में की गई थी। यह इटली का एक क्लब है। दोस्तों, युवेंटस अब तक यह सीरी आ का सर्वाधिक 35 बार यह खिताब जीत चुका है। तो आपको इतना युवेंटस के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारत ने किस देश को एम आई ट्वेंटी फोर हेलीकॉप्टर प्रदान किए हैं? तो इसका सही ऑप्शन है अफगानिस्तान। हाल ही में अफगानिस्तान को भारत ने एम आई ट्वेंटी फोर हेलीकॉप्टर दान किए हैं।
दोस्तों 2018 में भारत ने बेलारूस में यह वचन अफगानिस्तान को दिया था। दोस्तों, इससे पहले 2016 में एम आई ट्वेंटी फाइव हेलीकॉप्टर और चीता भी पाकिस्तान को भारत ने प्रदान किए हैं। दोस्तों, अब बात आई है अफगानिस्तान की, तो आपको मैप में इसके बारे में बता दें। मैप में ये जगह अफगानिस्तान को दर्शाती है। अफगानिस्तान की राजधानी है काबुल, करेंसी है अफगानी और अफगानिस्तान के राष्ट्रपति हैं अशरफ गनी। तो दोस्तों, इतना आपको अफगानिस्तान के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में केंद्र ने कितने राज्यों को सूखे से निपटने एडवाइजरी जारी की है? तो इसका सही ऑप्शन है छह राज्यों को। हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा छह राज्यों को सूखे से निपटने के लिए एडवाइजरी जारी की गई है। दोस्तों, केंद्र ने इन राज्यों को पानी का विवेकपूर्ण उपयोग करने के लिए कहा है। साथ ही इन राज्यों के बांधों की जल स्तर में काफी कमी आई है, जिसके कारण यह एडवाइजरी जारी की गई है। दोस्तों, अब ये छह राज्य कौन से हैं आपको इनके बारे में बता दें तो ये छह राज्य हैं गुजरात, महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और कर्नाटक। इन छह राज्यों को सूखे से निपटने एडवाइजरी जारी की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस शहर में ऑटो के लिए यूनिक नंबर जारी किए जाएँगे? तो इसका सही ऑप्शन है जबलपुर। जबलपुर में ऑटो के लिए एक यूनिक नंबर जारी किया जाएगा। दोस्तों, ऑटो रजिस्ट्रेशन के अलावा इस यूनिक नंबर से भी ऑटो की पहचान की जा सकेगी। शहर में लगे आईटीएमएस के ऑटो से संबंधित पूरा डाटा अपलोड किया जाएगा। ऑटो में दोनों साइड छत पर नंबर का स्टिकर लगाया जाएगा। दोस्तों, यूनिक नंबर से चोरी होने या ऑटो में सामान छूटने पर आसानी से ऑटो को खोजा सक, जा सकता है। स्पेशल रूट के अनुसार ही ऑटो का संचालन किया जा सकेगा। दोस्तों, इसके अलावा बहुत से उपयोग इस यूनिक नंबर के द्वारा किए जाएँगे। दोस्तों, अब बात आई है जबलपुर की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट जबलपुर के बारे में बता दें। त्रिपुरी महाकौशल के क्षेत्र के नाम से जबलपुर को जाना जाता है। मध्य प्रदेश की सांस्कृतिक राजधानी के नाम से भी जबलपुर को जाना जाता है। मध्य प्रदेश का दूसरा सर्वाधिक बड़ा जिला है जबलपुर। दोस्तों, रानी दुर्गावती, पंडित जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय और महर्षि योगी वैदिक विश्वविद्यालय, ये सभी जबलपुर में ही स्थित हैं। मदन महल, संग्राम सागर, रानी दुर्गावती की समाधि, भेड़ा घाट, रूपनाथ अभिलेख और धुआंधार जलप्रपात, ये भी पर्यटन स्थल हैं जबलपुर में। दोस्तों, भारत का प्रथम विकलांग पुनर्वास केंद्र और सुभद्रा कुमारी चौहान समारोह ये जबलपुर में ही मनाया जाता है। तो दोस्तों, इतना आपको जबलपुर के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश का पहला ऐसा कौन सा स्टेशन है जहाँ सिर्फ महिलाएँ काम करती हैं? तो इसका सही ऑप्शन है गांधीनगर स्टेशन। गांधीनगर स्टेशन देश का एकमात्र ऐसा स्टेशन है जहाँ पर सिर्फ महिलाएँ ही काम करती हैं। दोस्तों, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र ने महिलाओं के सशक्तिकरण की दिशा में इसे यानी इस गांधीनगर स्टेशन को मील का पत्थर बताया है। गार्ड से लेकर टिकट चेकर और सफाई कर्मियों तक सिर्फ महिलाएँ ही इस स्टेशन पर काम करती हैं। दोस्तों, ये गांधीनगर स्टेशन जयपुर में स्थित है। तो इतना आपको इस स्टेशन के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मसाला ब्रांड जारी करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? तो इसका सही ऑप्शन है केरल। केरल मसाला बांड जारी करने वाला देश का पहला राज्य है। दोस्तों, केरल अधोसंरचना निवेश फंड बोर्ड ने 2150 करोड़ रुपए के मसाला बॉन्ड जारी किए हैं। मसाला बॉन्ड की रेटिंग के लिए केरल अधोसंरचना निवेश फंड बोर्ड ने स्टैंडर्ड एंड पुअर्स और फिंच रेटिंग को नियुक्ति किया है। दोस्तों, यह बॉन्ड को लंदन स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड किए गए हैं। दोस्तों, अब बात आई है केरल की, तो आपको मैप में केरल के बारे में बता दें। मैप में ये जगह केरल को दर्शाती है। केरल की स्थापना 1 नवंबर 1956 में की गई थी। गवर्नर हैं पी सदाशिवम। केरल के मुख्यमंत्री हैं पिनराई विजयन और केरल की राजधानी है तिरुवनंतपुरम। तो दोस्तों, इतना आपको केरल के बारे में याद रखना है। Next question, coming round the mountain पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका सही ऑप्शन है रस्किन बॉन्ड। रस्किन बॉन्ड इस कमिंग राउंड the mountain पुस्तक के लेखक हैं। दोस्तों, रस्किन बॉन्ड के जन्म दिवस पर यानी 19 मई 2019 को यह पुस्तक जारी की गई है। यह पुस्तक लुकिंग फॉर द रेनबो और till the clouds roll by के बाद यह तीसरी पुस्तक है। दोस्तों, इस पुस्तक में रस्किन बॉन्ड ने अपने बचपन का विवरण किया है। तो इतना आपको इस लिस्ट के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसरो ने कितने मिशंस की घोषणा की है? तो इसका सही ऑप्शन है सात। हाल ही में इसरो ने सात बड़े मिशन की घोषणा की है। दोस्तों, हाल ही में अगले दस वर्षों के लिए सात बड़े मिशन की घोषणा इसरो ने की है। इसमें चंद्रयान टू भी शामिल है। इसरो ने अगले तीस वर्षों का रोड मैप भी तैयार किया है। दोस्तों, इसरो इसरो आदित्य एल वन का मिशन सूर्य के अध्ययन के लिए 2021 में भेजेगा। 2022 में इसरो मिशन मंगलयान 2 को भेजेगा। चंद्रयान 3 का मिशन 2024 में भेजा जाएगा। 2023 में शुक्र ग्रह के लिए एक मिशन भेजा जाएगा। इस तरीके से इसरो ने कुल सात मिशन, बड़े मिशन की घोषणा की है। दोस्तों, अब बात आई है इसरो की, तो आपको इसरो के बारे में बता दें। इसरो का full form Indian Space Research Organisation होता है। इसकी स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में की गई थी। इसका हेडक्वार्टर बेंगलुरु कर्नाटक में है और इसरो के हेड हैं के सिवान। तो इतना आपको इसरो के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस शहर में आनंद उत्सव की शुरुआत हुई है? तो इसका सही ऑप्शन है उज्जैन। हाल ही में उज्जैन शहर में आनंद उत्सव की शुरुआत हुई है। दोस्तों, यह उत्सव 25 मई तक चलेगा। दोस्तों, अब बात आई है उज्जैन की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट उज्जैन के बारे में बता दें। उज्जैन क्षिप्रा नदी के तट पर स्थित है। भारत का ग्रीनविच के नाम से उज्जैन को जाना जाता है। मंगल की जन्मस्थली और राजा चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य की राजधानी है। रुद्र सागर झील में न्याय स्थल यहाँ पर बनाया गया है। दोस्तों, ब्रह्मगुप्त ने शून्य का प्रथम बार उपयोग उज्जैन में ही किया था। दोस्तों, उज्जैन में ही 12 वर्ष में कुंभ का मेला आयोजित किया जाता है। उज्जैन में जंतर मंतर की स्थापना जयसिंह द्वितीय ने 1720 में की थी। दोस्तों, मालवा उत्सव और कालिदास एकेडमी की स्थापना उज्जैन में ही की गई है। एशिया का सबसे बड़ा सोयाबीन संयंत्र उज्जैन में ही लगाया गया है। तो दोस्तों, इतना आपको उज्जैन के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कहां पासपोर्ट सेवा केंद्र खोले जाने की कवायद शुरू हुई है? तो इसका सही ऑप्शन है दतिया और शिवपुरी। हाल ही में दतिया और शिवपुरी में पासपोर्ट केंद्र खोले जाने की कवायद शुरू हुई है। दोस्तों, अभी गुना, दतिया, शिवपुरी, भिंड, श्योपुर, मुरैना में पासपोर्ट आवेदक का वेरिफिकेशन ग्वालियर में किया जाता है, जिस कारण ग्वालियर में पासपोर्ट केंद्र में भीड़-भाड़ देखी जाती है। साथ दोस्तों, इन दोनों केंद्रों के खुलने पर यानी दतिया और शिवपुरी केंद्र के खुलने पर ग्वालियर में कम भीड़-भाड़ होगी और थोड़ी इस केंद्र को राहत भी मिलेगी। इसलिए ये पासपोर्ट सेवा केंद्र दतिया और शिवपुरी में खोले जा रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, जर्मनी में आयोजित आईएसएसएफ वर्ल्ड कप में मध्य प्रदेश के कितने खिलाड़ी शामिल होंगे? तो इसका सही ऑप्शन है ये तीनों, ऐश्वर्या प्रताप तोमर, सुनिधि चौहान और चिंकी यादव। ये तीनों खिलाड़ी जर्मनी में आयोजित आईएसएसएफ वर्ल्ड कप में मध्य प्रदेश की तरफ से भारतीय टीम का प्रतिनिधित्व करेंगे।
दोस्तों, आपको बता दें, ऐश्वर्या प्रताप तोमर ने 50 मीटर राइफल इवेंट में एक स्वर्ण और कांस्य पदक भारत को दिलाया है। साथ ही ये 50 मीटर राइफल इवेंट में इस वर्ल्ड कप में हिस्सा लेंगी। वहीं Chinki Yadav 25 metre sports pistol event में इस आयोजन में हिस्सा लेंगी। दोस्तों, आपको आईएसएसएफ वर्ल्ड कप के बारे में बता दें, आईएसएसएफ का full form international shooting sport federation होता है। दोस्तों, इसमें मेंबर देश 150 हैं। आईएसएसएफ की स्थापना 1907 में की गई थी। इसका हेडक्वार्टर मुनिच जर्मनी में है और इसके प्रेसिडेंट हैं व्लादिमीर लेसिन। तो दोस्तों, इतना आपको आईएसएसएफ के बारे में याद रखना है। दोस्तों, अब बात करते हैं कल के क्वेश्चन की। कल का क्वेश्चन था, मध्य प्रदेश में बिजली कंपनी ने सेवाएं बेहतर देने के लिए कौन सा नंबर जारी किया है? तो इसका सही ऑप्शन था 1912, यानी 1912 नंबर बिजली कंपनी द्वारा जारी किया गया है। दोस्तों, अब बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे की। तो आज का क्वेश्चन है, भारत वर्तमान में मध्य प्रदेश में राज्य महाधिवक्ता कौन है? तो ये क्वेश्चन आपको कमेंट बॉक्स में इसका आंसर जरूर दें। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। आप हमारे चैनल स्टडी यूनिवर्स को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और दोस्तों आप कम से कम एक पेड़ एक महीने में जरूर लगाइए, इससे हमारे पर्यावरण को बहुत फायदा होगा। साथ ही दोस्तों हमें भी इसका बहुत लाभ होगा। तो आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, हैव अ नाइस डे।